थंबनेल देखकर आपको हंसी तो ज़रूर आई होगी दोस्त। भले ही rahul gandhi जी को इस निकनेम से बुलाया जाता हो, लेकिन हाल ही में ही जो लोकसभा सीट के लिए जो चुनावी पर्चा उन्होंने दाखिल करा, उसमें अपनी इनकम के साथ साथ शेयर, गोल्ड बॉन्ड और म्यूचुअल फंड में निवेश का भी खुलासा करा दोस्तों। उन्होंने शेयर बाजार की 25 कंपनियों के अंदर अपना निवेश करा है दोस्तों, जिनको हम एनालाइज करेंगे इस वीडियो के अंदर। कौन सी वो 25 कंपनियां हैं उन पर बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को Subscribe कर लें दोस्तों। चलिए दोस्तों, साढ़े चार करोड़ के इस स्टॉक portfolio को एनालाइज करते हैं। दोस्तों उससे पहले एक बात बता दूं, rahul gandhi जी के इस portfolio में ना तो कोई पीएसयू स्टॉक है, ना ही अडानी ग्रुप का कोई स्टॉक है और ना ही अंबानी ग्रुप का। जी हाँ दोस्तों, इनके स्टॉक portfolio में अडानी अंबानी ग्रुप से कोई भी कंपनी का स्टॉक उन्होंने नहीं लिया हुआ। इनके स्टॉक portfolio में पहली जो कंपनी है दोस्तों, अल्का एनिमीज केमिकल लिमिटेड है। तीन सौ तिहत्तर की क्वांटिटी के साथ सात लाख चालीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है। दूसरी जो कंपनी है एशियन पेंट्स लिमिटेड, बारह सौ इकतीस की क्वांटिटी ली हुई है, पैंतीस लाख तीस हज़ार का इनका इन्वेस्टमेंट है इसमें। तीसरी कंपनी बजाज फाइनेंस लिमिटेड, पाँच सौ इक्यावन की क्वांटिटी ली हुई है इसमें rahul gandhi जी की, पैंतीस लाख नब्बे हज़ार का ये भी इन्वेस्टमेंट बजाज फाइनेंस में। चौथी जो कंपनी है दोस्तों दीपक नाइट्रेट, पाँच सौ अड़सठ की क्वांटिटी ली हुई है इसमें, इनमें इनकी बारह लाख का लगभग इन्वेस्टमेंट है। पांचवी कंपनी दोस्तों डिविस लेबोरेटरी लिमिटेड, पाँच सौ सड़सठ की क्वांटिटी, उन्नीस लाख छिहत्तर हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया हुआ इनका। आगे चलते हैं डॉक्टर लाल पैथ लैब लिमिटेड, पाँच सौ सोलह की क्वांटिटी, साढ़े दस लाख का इन्वेस्टमेंट है इसमें। इसके बाद दोस्तों फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्री, दो सौ ग्यारह की क्वांटिटी, साढ़े आठ लाख का इन्वेस्टमेंट है इसमें भी। इसके बाद आती है Garware technical fibre limited, mid cap company, साढ़े छः हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है लगभग इसका। इसमें साढ़े सोलह लाख का इन्वेस्टमेंट है rahul gandhi जी का। जी एम एम फॉर्लर ग्यारह सौ इक्कीस की क्वांटिटी, चौदह लाख का इन्वेस्टमेंट है। इसके बाद दोस्तों हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड ग्यारह सौ इकसठ की क्वांटिटी ली हुई है, सत्ताईस लाख का इन्वेस्टमेंट है इसमें भी। आईसीआईसीआई बैंक एक और लार्ज कैप बाईस सौ निन्यानवे की लगभग लगभग तेईस सौ की क्वांटिटी ली हुई है दोस्तों, चौबीस लाख तिरासी हज़ार का इसमें इन्वेस्टर rahul gandhi जी का। अगली कंपनी इन्फो एज पिचासी शेयर, साढ़े चार लाख का इन्वेस्टमेंट। इन्फोसिस लिमिटेड आठ सौ सत्तर की क्वांटिटी ली हुई है दोस्तों, चौदह लाख इक्कीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है इसमें भी। आईटीसी लिमिटेड तीन हज़ार तिरानवे की क्वांटिटी ली हुई है दोस्तों, तेरह लाख का लगभग लगभग इन्वेस्टमेंट। यहाँ तक देखने के बाद लगता है दोस्तों निफ्टी फिफ्टी की ही लगभग कंपनियां rahul gandhi जी ने अपने स्टॉक portfolio में ली हुई है। आईटीसी के बाद बात करें दोस्तों एल टी माइंट्री लिमिटेड चार सौ सात की क्वांटिटी ली हुई है, इक्कीस लाख चौदह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है इसमें rahul gandhi जी का। फिर उसके बाद Mold Tech packaging small cap company, जी हाँ दोस्तों उन्नीस सौ तिरपन की क्वांटिटी, पंद्रह लाख का इन्वेस्टमेंट है लगभग लगभग। नेस्ले इंडिया तेरह सौ सत्तर की क्वांटिटी, पैंतीस लाख सत्तर हज़ार का यहाँ इन्वेस्टमेंट है। अगली कंपनी पिडिलाइट इंडस्ट्री दोस्तों, सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है rahul gandhi जी का इसके अंदर, चौदह सौ चौहत्तर की क्वांटिटी है दोस्तों, बयालीस लाख तेईस हज़ार का यह इन्वेस्टमेंट है पिडिलाइट इंडस्ट्री में Rahul Gandhi जी का। इसके बाद सुपरजित इंजीनियरिंग लिमिटेड चार हज़ार अड़सठ की क्वांटिटी ली हुई है, साढ़े सोलह लाख का लगभग लगभग इन्वेस्टमेंट है। टाटा कंसल्टिंग सर्विस दो सौ चौंतीस की क्वांटिटी ली हुई है, नौ लाख सत्तासी हज़ार का इन्वेस्टमेंट है इसमें। इसके बाद टाटा ही ग्रुप की एक और कंपनी टाइटन कंपनी, जी हाँ दोस्तों, उसका भी उसके आठ सौ सत्तानवे शेयर लिए हुए Rahul Gandhi जी ने, बत्तीस लाख अट्ठावन हज़ार का इन्वेस्टमेंट है उसमें। फिर आता है दोस्तों ट्यूब इन्वेस्टमेंट ऑफ इंडिया, 340 की क्वांटिटी ली हुई है, बारह लाख दस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है इसमें। वर्टोज एडवर्टाइजिंग, वर्टोज एडवर्टाइजिंग 260 की क्वांटिटी, एक लाख नब्बे हज़ार का इन्वेस्टमेंट। फिर दोस्तों विनाइल केमिकल 960 की क्वांटिटी ली हुई है इसमें, तीन लाख चौबीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है इसमें। लास्ट कंपनी दोस्तों ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज है, इसमें भी कहीं ना कहीं Rahul Gandhi जी ने थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर रखा है। ओवरऑल इनके portfolio पर बात करें दोस्तों, Pidilite, Bajaj, Nestle, Asian Paints, Titan जैसी बड़ी कंपनियों में इनका बहुत बड़ा निवेश है। निफ्टी फिफ्टी का लगभग 70 से 80 प्रतिशत निवेश इनका निफ्टी फिफ्टी की कंपनियों में से ही है। इसके अलावा दूसरी बात करें दोस्तों, अडानी और अंबानी ग्रुप, इनकी किसी भी कंपनी का स्टॉक इनकी portfolio में नहीं देखने को मिला, जो कि जो कि थोड़ा सा डिफरेंट है। इसके अलावा गवर्नमेंट के पीएसयू स्टॉक वो भी एक नहीं है जो कि मार्केट को एक तरफ करते हैं, उनमें से किसी भी कंपनी में इनका निवेश नहीं है। ऐसा नहीं है केवल लार्ज कैप में ही इन्होंने इन्वेस्ट करा, मिड कैप और स्मॉल कैप कंपनियों में भी इनका इन्वेस्टमेंट रहा है दोस्तों। ओवरऑल बात करें तो एक अच्छा portfolio कह सकते हैं दोस्तों इसको, एक अच्छे Investor Mindset का portfolio है। आपकी क्या राय है इनके portfolio पर, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं दोस्तों। और मार्केट से जुड़ी अपडेट के लिए MARKET DIET को ज़रूर subscribe करें।